ऑलराइट गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से पाइथन की मदद से हम लोग डेस्कटॉप नोटिफिकेशन सिस्टम बना सकते हैं और उसमें हम लोग बनाने वाले हैं एक बहुत ही स्पेसिफिक यूज़ केस जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो है आप पानी पी रहे हैं या नहीं पी रहे हैं। तो यहाँ पर अगर मैं लिखूँ गूगल सर्च पे ह्यूमन बॉडी वाटर रिक्वायरमेंट, ठीक है, पर डे, अगर मैं यहाँ पर पर डे लिखूँ तो आप लोग यहाँ पर देख लो three point seven litre of fluid for men and eleven point five cups, two point seven litres of fluid a day for women, ठीक है। अगर आप इतना पानी नहीं पी रहे हो तो समझ जाओ बस, मतलब दिक्कत है फिर, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि ये पानी जो है पीने का रिमाइंडर लगाना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ प्लायर, जो कि हम यूज़ करेंगे नोटिफिकेशंस के लिए। अगर आप लोगों ने विंडोज़ में नोटिफिकेशन नहीं देखी है तो आप लोगों को भी मैं दिखा दूंगा वैसे, लेकिन आप में से सभी लोगों ने विंडोज़ की नोटिफिकेशन जो है वो ज़रूर देखी होंगी। गाइस यहाँ पर जल्दी से मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ अपनी वो प्लेलिस्ट जिसमें मैं ये वीडियो ऐड करने वाला हूँ। और अगर आप लोग और प्रैक्टिस प्रोग्राम्स देखना चाहते हैं तो इस प्लेलिस्ट में ऐड होने वाले हैं। पाइथन प्रैक्टिस प्रोग्राम्स करके एक प्लेलिस्ट बना रखी है। ये मेरे पाइथन कोर्स से सेपरेट प्लेलिस्ट है। पाइथन कोर्स में मैंने सिर्फ फंडामेंटल्स और प्रोजेक्ट्स पर फोकस किया है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस तरह की पाइथन प्रैक्टिस मिनी प्रोजेक्ट्स बनाते रहेंगे और इसमें डालते रहेंगे। तो आप लोग इस प्लेलिस्ट को एक्सेस ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और जल्दी से अपना जो फोल्डर है उसको विजुअल स्टूडियो कोड में खोलते हैं। एक बात मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा, विजुअल स्टूडियो कोड खोल लेते हैं पहले। और वो बात ये है कि बहुत सारे लोग बोलते हैं एटम यूज़ करो, बहुत सारे लोग बोलते हैं सबलाइम टेक्स्ट यूज़ करो, बहुत सारे लोग नोटपैड प्लस प्लस भी बोलते हैं। बट अगेन मैं एक बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ, सोर्स कोड एडिटर से इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। आप किसी भी एक सोर्स कोड एडिटर को यूज़ करें। अब आप में से कई लोग करते हैं सबलाइम टेक्स्ट एडिटर यूज़, मैं करता हूँ विजुअल स्टूडियो कोड यूज़। अब मैं अगर विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ कर रहा हूँ तो अगर मैं उसमें कोई चीज़ करता हूँ, जैसे मैं कंट्रोल डी करके रेप्लिकेट कर रहा हूँ, मैंने अपने शॉर्टकट्स वगैरह सेट कर रखे हैं, मैंने अपना विजुअल स्टूडियो कोड का एक वीडियो भी बना रखा है, बट अगर मैं कोई भी काम अपने विजुअल स्टूडियो कोड यानी कि जो मेरा टेक्स्ट एडिटर जो मैं यूज़ कर रहा हूँ उसमें करता हूँ, तो आप लोग को अपने टेक्स्ट एडिटर के बारे में मालूम होना चाहिए। पॉइंट मेरा ये है, आप जो भी टेक्स्ट एडिटर यूज़ करो उसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। अगर मेरा वाला यूज़ कर रहे हो जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को मेरे वीडियोस देखने पड़ेंगे जो कि मैंने बनाए स्पेसिफिक टेक्स्ट एडिटर पर, और मैंने सारा इसको डाइजेक्ट करके समझा रखा है आप लोगों को कि कैसे आप लोग क्या क्या कर सकते हैं इसमें। चलो पॉइंट पे आते हैं। अभी हम प्रैक्टिस प्रोग्राम बना रहे हैं तो प्रैक्टिस प्रोग्राम पे फोकस करते हैं, और वो है हमारा practice program drinking water notification system, जो कि हमें नोटिफाई करता रहे हर एक घंटे कि हमको पानी पीना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूँगा इंपोर्ट और टाइम। टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है इंपोर्ट करना, क्योंकि टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मजाक कर रहा हूँ, टाइम इसलिए इंपोर्ट करना ज़रूरी है क्योंकि टाइम जो है उससे हम ये पता लगाएंगे कितना टाइम बीत चुका है और उसके हिसाब से हम नोटिफिकेशन जो है उसको हम लोग प्रोग्राम को इन्वोक करेंगे। वैसे आइडियली हम क्या करेंगे, इस पाइथन प्रोग्राम को शेड्यूल कर देंगे, यानी कि अपने शेड्यूलर के थ्रू। विंडोज़ में शेड्यूलर होता है, अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो अगर आप लोग यहाँ पर शेड्यूलर, टास्क शेड्यूलर में जाते हैं तो विंडोज़ में एक टास्क शेड्यूलर होता है, तो आप इस टास्क शेड्यूलर को खोल सकते हैं और इसमें कई चीज़ें होती हैं, आप लोग देख लेना इस चीज़ को। और ये एक दूसरा डिस्कशन है, बहुत ईजी है शेड्यूल करना टास्क। आप एक टास्क शेड्यूल कर सकते हो और वो हर घंटा आपका रन हो सकता है, ठीक है। इसको मैं बंद करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इंपोर्ट टाइम बना दिया। अब मैं यहाँ पर मेन लिख दूंगा, name equals to equals to main, जैसे कि मैंने अपने पाइथन कोर्स में बता ही रखा है ये क्या होता है। तो ये बेसिकली क्या होता है, इसका यूजेज मैंने आपको बताया है कि कभी आप इंपोर्ट करते हो अगर तो ये लाइन रन नहीं होती है। बेसिकली जो name equals to equals to main के अंदर है वो रन नहीं होता है अगर बाहर से इस फाइल को इंपोर्ट करो तो। एनीवेज मैं करूँगा क्या, यहाँ पर लिखूँगा, देखो मैं आपको दो तरह के प्रोग्राम बताता हूँ, उसमें हम लोग बना सकते हैं। जो अगर आप लोग विंडोज़ शेड्यूलर से शेड्यूल करने वाले हो तो आपको क्या करना है, एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है जो कि सिर्फ एक बार नोटिफिकेशन दे। तो उस केस में मैं क्या करूँगा, उस केस में मुझे टाइम मॉड्यूल नहीं चाहिए, फिर फिर मुझे टाइम मॉड्यूल नहीं चाहिए, ठीक है। मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा फ्रॉम प्लायर इंपोर्ट नोटिफिकेशन। अब ये प्लायर क्या चीज़ है, आप कहोगे ये प्लायर क्या वो वो जो अपना प्लायर होता है वो है कि नहीं। पिप इंस्टॉल प्लायर कर लेना और आपका प्लायर इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने किया और ये करने के बाद अब मैं नोटिफिकेशन को यूज़ कर सकता हूँ। अब नोटिफिकेशन में एक नोटिफाई फंक्शन होता है जो कि मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, और मैं यहाँ पर लिखूँगा नोटिफिकेशन डॉट नोटिफाई और इसके अंदर एक तो टाइटल होगा, टाइटल मेरा होगा प्लीज़ ड्रिंक वाटर। उसके बाद मैसेज मेरा होगा आ, जो भी मतलब पानी पीने के फ़ायदे हैं उसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ ताकि मुझे रिमाइंड करा दे ये कि भाई पानी पीने से ये चीज़ होती है, तो मुझे याद आ जाए और मैं पी लूँ फिर, ठीक है। और एक ऐप आइकन होता है इसमें जो कि आप सेट कर सकते हो। अब आइडियली अगर हम इस नोटिफिकेशन को, नोटिफिकेशन सिस्टम को अच्छा बनाना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर लिखूँगा ग्लास आइकॉन, आईसीओ फ़ाइल। तो ग्लासेस के आईसीओ आइकन ये वाले ग्लासेस ले रहा है मुझे मुझे वो वाला ग्लास चाहिए यार, ड्रिंकिंग वाला ग्लास चाहिए। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ड्रिंकिंग ग्लास, ठीक है। अरे ये तो आया ही नहीं, कोई बात नहीं यार। मैं क्या करूँगा, मैग्नीफाइंग ग्लास भी नहीं चाहिए मुझे। मैं क्या बोलूँ उसको, ग्लास ऑफ वाटर लिखता हूँ, glass, glass of water ico file, ठीक है। वाटर ग्लास आइकन्स देखो यहाँ पर हैं। आई होप कुछ मिल जाए फ्री में यार मुझे। आ, मैं बिल्कुल भी कुछ अकाउंट अकाउंट बनाने के मूड में नहीं हूँ अभी। मुझे प्लीज़ फ्री में कोई दे दो आइकन। तो मैंने थोड़ा गूगल सर्च किया, मुझे आइकन आर्काइव डॉट कॉम पे मिल गया ये आई सी ओ फाइल। मैंने ये कर लिया डाउनलोड, ठीक है। आप लोग कोई अच्छी आइकन फाइल डाउनलोड कर लेना। मैं भी क्या करूँगा, इस जो आइको फाइल है इसको मैं अपने फोल्डर में मूव कर लूँगा और आइकन डॉट आइको के नाम से डाल दूँगा, ठीक है। तो मैं इसको शो इन फोल्डर करके और अपने इस फोल्डर में मूव कर ले। तो मैं इसको यहाँ पर ले आया और इसका नाम जो है मैं चेंज करके आइकन डॉट आई सी ओ कर दूँगा और इसका जो फुल पाथ है वो मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा। मैं यहाँ पर जो इसका पाथ है ये पूरा मैं कॉपी कर लूँगा। तो मैंने यहाँ पर ये जो दिया हुआ है पाथ अपना वो मैं रख देता हूँ। आप जो है अपने हिसाब से जो आपने रखा है वो दे देना, आइकन डॉट आइको, ठीक है। तो मैस ऐप आइकन हो गया, मैसेज हो गया, टाइटल हो गया। फिर उसके बाद एक टाइम आउट आता है यहाँ पर और टाइम आउट को फाइव सेकेंड्स कर देता हूँ और एक बार ज़रा इसको चला के देखता हूँ। मैं यहाँ पर इसको चला के देखता हूँ, ठीक है। तो मैंने चलाया इसको, ये देखो आ गया national academics of science engineering and medicine. अगर मैं टाइम आउट को वन कर दूँ, देखो वन कर दूँ तो क्या होगा दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखो एक सेकंड के लिए आया और चला गया। कम से कम यार दस सेकंड के लिए तो ये रहे यहाँ पर, तब मज़ा आएगा। ये देखो please drink water, please drink water now कर देता हूँ उसको और इसको ऐसे कर देता हूँ ताकि थोड़ा लगे यार, हाँ please drink water now, the national academics of science engineering. और ये तो इसको अगर खोलें नोटिफिकेशन को तो कुछ हुआ नहीं, लेकिन यहाँ पर बेसिकली मुद्दा ये है कि भाई पानी पी लो, पानी ज़रूरी है, काम वाम तो होता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से मैसेज डाल देना और देखो एक बार ये इन्वोक हो जाता है तो क्या होगा कि ये दस सेकंड के लिए रहेगा यहाँ पर। आप इसको पंद्रह बीस सेकंड के लिए भी रख सकते हो, लेकिन दस सेकंड के लिए रहेगा। और मैं एज्यूम ये कर रहा हूँ कि आप ये जो main dot P Y file है इसको इन्वोक कराओगे विंडोज़ शेड्यूलर से, जो टास्क शेड्यूलर है हमारे विंडो का, ठीक है। अब यहाँ पर मैं विंडोज़ टास्क शेड्यूलर को जाकर इसमें नहीं करके दिखा रहा हूँ, लेकिन मैं आप लोगों को एक दूसरा तरीका बताऊँगा इसको ऑन लूप रन कराने का। आप कर सकते हो यहाँ पर वाइल ट्रू, ठीक है। और वाइल ट्रू करने के बाद क्या करो, यहाँ पर लिख दो टाइम डॉट स्लीप और जितने सेकंड के लिए हर घंटा करना चाहते हो तो आप सिक्सटी इंटू सिक्सटी इसको ऐसे कर दो, और ये एक बार आपको नोटिफिकेशन देगा और फिर उसके बाद ये सो जाएगा छत्तीस सौ सेकेंड के लिए, यानी कि एक घंटे के लिए। सिक्सटी सेकेंड्स यानी कि एक मिनट, सिक्सटी मिनट मतलब एक घंटा, तो एक घंटे के लिए सो जाएगा। तो हर घंटे ये आपको याद दिलाएगा कि भाई पानी पीना है। तो जैसे जैसे आप अपने कंप्यूटर में काम करते जा रहे हो, और आजकल तो वैसे भी सब लोग कंप्यूटर पे बैठे हुए हैं, ज़्यादातर टाइम कंप्यूटर को ही दे रहे हैं, तो अगर आप लोग अपने कंप्यूटर के सामने बैठे हुए हैं तो पानी पीने का ये जो रिमाइंडर ऐप है इसको ज़रूर से आप लोग जो है रन करके छोड़ दो। अब ये देखो एग्जिट नहीं हुआ है मेरा अभी तक, एग्जिट होता अगर तो मैं इसे कंट्रोल सी कर दूंगा तो ये एग्जिट हो जाएगा, ठीक है, लेकिन ये अभी तक जो है मेरा चल रहा है। तो आप लोग इसको जो है बैकग्राउंड में रन कर सकते हैं। अब आप में से कई लोगों का सवाल होगा कि पाइथन में बैकग्राउंड में कैसे रन की जाए एप्लीकेशन, तो ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ और इसका जवाब जो है वो है Python W dot E X C, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है Python W dot E X C main dot P Y. आप लोग अपने टर्मिनल में क्या करो, लिख दो Python W dot E X C main dot P Y. तो आप एक टर्मिनल स्टार्ट करो और यहाँ पर लिखो Python W dot E X C, यानी कि अगर आप पाइथन डब्ल्यू लिखोगे तब भी हो जाएगा, और मेन डॉट पी वाई। अब देखो यहाँ पर ये मेरी जो है बैकग्राउंड में रन हो चुकी है। अब ये दिखेगा नहीं अभी आपको, मैं एक काम करता हूँ, टाइम आउट को कर देता हूँ दो सेकेंड और इसको मैं कर देता हूँ छः सेकेंड, तब आपको ये दिखाई देगा। लेकिन मैंने ऑलरेडी एक जो पाइथन डब्ल्यू से है वो ऐप बैकग्राउंड में रन कर दी है, तो उसको ज़रा मैं किल कर लेता हूँ ढूंढ के, पाइथन के नाम से होगी, ये पड़ी है देखो, एंड टास्क कर दिया इसको मैंने। और अब मैं क्या करूँगा ना, इसको रन कर दूंगा वापस से। मैंने छः सेकंड में रन करने को बोला है, हर छः सेकंड रन होती रहेगी ये नोटिफिकेशन, और टाइम आउट क्या है दो सेकंड, यानी कि दो सेकंड के लिए नोटिफिकेशन दिखाई देगी। तो देखो यहाँ पर छः छः सेकंड में मेरे पास आता रहेगा ये देखो प्लीज़ ड्रिंक वाटर नाउ, छः सेकंड आप लोग बस रुको, मेरी बात छः सेकंड के लिए सुनो, और ये देखो फिर से आ गया। और अगर मैं इसको बंद भी कर दूँ ना, देखो आता रहेगा ये, कोई कोई वो नहीं है, मुझे टर्मिनल, मेरा टर्मिनल से कोई मतलब ही नहीं है। अब मैं आपको टर्मिनल ये पूरा डिलीट ही करके दिखा देता हूँ। देखो मैंने पूरा टर्मिनल ही डिलीट कर दिया, देखते जाना आप लोग। ये देखो ये नोटिफिकेशन आती जा रही है, तो मैंने बैकग्राउंड में जो है वो डाल दिया वाइल ट्रू से। ये भी आप लोग कर सकते हो, अगर आप लोग विंडोज़ का शेड्यूलर यूज़ करना चाहते हो वो भी आप लोग कर सकते हो। अब जल्दी से क्या करते हैं ना, इसको यहाँ पर किल कर देता हूँ, नहीं तो मेरे पेट में हो जाएगी कीचड़ पानी पी पी के, और उससे और प्रॉब्लम हो जाएंगी। तो इतना पानी भी नहीं पीना है कि पेट में कीचड़ हो जाए, ठीक है। आपको करना क्या है कि इतना पानी पीना है जितना, मतलब बता देता हूँ कितना पीना है। ये देखो ये पढ़ लेना आप लोग, पूरा पढ़ लेना है, ठीक है। लिंक यहाँ से देख के आप ले लेना, ठीक है। चलो बढ़िया, अभी यहाँ पर सिर्फ Programming की बातें करेंगे, पानी वानी जो है वो सब आप लोग पी लोगे, मुझे पता है, ठीक है। तो I hope कि ये क्लियर हो गया होगा किस तरह से हमने एग्जिस्टिंग पैकेजेस यूज़ किए। पाइथन प्लायर नोटिफिकेशन इस तरह से डाल के आप लोग जो है आ, आपको मिल जाएगा प्लायर का पी वाई पी आई और उसी के साथ साथ बहुत सारे ब्लॉग्स हैं, बहुत चीज़ें हैं, बहुत सारी रिसोर्सेज हैं। आप लोग देख के वहाँ पर उनको आप लोग रेफ़र कर सकते हो। और यहाँ पर ये प्रोग्राम तो मैंने बनवा ही दिया है आपका। अब इसको मैं कर देता हूँ वापस से सिक्सटी इंटू सिक्सटी और टाइम आउट को बारह सेकेंड कर देता हूँ, ताकि हो ना क्या कि ये मेरा हर घंटे में दिखे बारह सेकंड के लिए कम से कम, ताकि मुझे जो है पढ़ पाऊँ मैं। हाँ प्लीज़ ड्रिंक वाटर now, process कर पाए ब्रेन मेरी। सो आई होप कि ये चीज़ अब आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। इसको मैंने इंटरप्ट कर दिया है। इंटरप्ट करने के बाद मैं आप लोगों को फिर से बताऊंगा कि ये पाइथन प्रैक्टिस प्रोग्राम की प्लेलिस्ट एक्सेस कर लेना है। क्लिक करके इस तरह से इसको बुक मार्क कर लेना और यहाँ नीचे क्लिक करके इसको सेव भी कर लेना ताकि ये प्लेलिस्ट आपकी अपनी हो जाए। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। जब आप इस वीडियो को लाइक करते हो तो प्लेटफॉर्म को पता चलता है कि ये वीडियो अच्छा है और वो इसको और पुश करता है, तो इसलिए आप लोग इसको लाइक ज़रूर कर दें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.